हेलो दोस्तों, यहाँ पे जो है हम डिस्कस करते हैं कि लास्ट थर्टी डेज़ में आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए। देखिए, आप अपने तरीके से टाइम टेबल बनाइए, क्योंकि आपको अपने तरीके से ही टाइम टेबल बनाना पड़ेगा, क्योंकि चीज़ें जो है आपकी किस तरीके से बाकी है, किस तरीके से नहीं है, सबकी डिफरेंट डिफरेंट हो हो सकती है, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में मैं ये आपको बता दूँ कि कौन सी चीज़ों में जो है आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो जब मैं बात करता हूँ अकाउंट की और एडवांस अकाउंट की, तो सर यहाँ पे ध्यान रखिए कि एएस अच्छे से कंप्लीट होने चाहिए और एएस में आपके आईसीएम मॉड्यूल के क्वेश्चन, ठीक है, आईसीएम मॉड्यूल के क्वेश्चन और आरटीपी एमटीपी के क्वेश्चन। याद रखिए आरटीपी एमटीपी में जब मैं कहता हूँ तो आरटीपी एमटीपी जो है लेटेस्ट से उल्टा स्टार्ट कीजिए और रिकमेंडेड होता है आप लास्ट थ्री आरटीपी एमटीपी कर लीजिए, बहुत मोर देन सफिशिएंट यहाँ पे रहता है, ठीक है। लेकिन याद रहे लेटेस्ट आरटीपी एमटीपी से स्टार्ट करना उल्टा, ठीक है, क्योंकि लेटेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए, ठीक है। तो लेटेस्ट तो आपका होना ही होना चाहिए और फिर आप जो है आगे के दो कर दीजिए, काम ख़त्म, ठीक है। तो एडवांस अकाउंट, आप अकाउंट की बात करें, एएस आपको सबसे पहले कर लेने और फिर वो चैप्टर जो आपने अच्छे से कर लिए वो चैप्टर जो है अच्छे से वापस से रिवाइज कर लीजिए और फिर नेक्स्ट चैप्टर आप जो है करिए, ठीक है। देन आप जो है मैं बात करता हूँ थियरिकल, यहाँ पे टैक्सेशन की बात कर लेते हैं, लॉ की बात कर लेते हैं एंड आपका जो है कॉस्ट की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो टैक्सेशन में तो देखिए जीएसटी है, ठीक है। जीएसटी में आपको सिंपली प्रोविज़न याद करनी पड़ती है और क्वेश्चन जो है वो प्रोविज़न बेस्ड होते हैं। सो अगर आपको प्रोविज़न अच्छे से याद है तो क्वेश्चन आप अटेंड कर पाते हैं, इसलिए यहाँ पे रिकमेंडेड होता है कि जीएसटी आप करिए। बेसिकली टैक्सेशन भी कर सकते हैं, डीटी पार्ट, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स वो भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें क्या है कि प्रोविज़न आपको याद होनी चाहिए सबसे पहली कंडीशन, और डायरेक्टली प्रोविज़न यूज़ हो पाए ऐसा क्वेश्चन आपको नहीं देखने को मिलते, मतलब कि थोड़ा लॉजिक यहाँ पे यूज़ करना पड़ता है डायरेक्ट टैक्स के अंदर। लेकिन जब मैं बात करता हूँ इनडायरेक्ट टैक्स की, तो उसमें अगर आपको परफेक्ट प्रोविज़न याद है तो आप क्वेश्चन डायरेक्टली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर आप जो है आईसी मॉड्यूल में ही देखें तो वहाँ पे अगर प्रोविज़न अच्छे से कर ली और फिर उसके बाद आप जो है अपने मॉड्यूल के पीछे के क्वेश्चन अगर करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ जी प्रोविज़न बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, लेकिन प्रोविज़न अच्छे से कंप्लीट होनी चाहिए तभी आप जो है ये चीज़ें कर पाएंगे। लॉ में जो है अदर लॉ, ठीक है, अदर लॉ कर लीजिए, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहता है। फिर अदर लॉ के बाद लॉ में जो है उल्टा स्टार्ट कीजिए, मतलब कि chapter number ten, chapter number nine, chapter number eight, seven, इस तरीके से, क्योंकि लास्ट के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं इस तरीके से। फिर कॉस्ट में जो है आप जो है बेसिकली यहाँ पे कॉस्ट में भी मैं कहूँ तो एबीसी कॉस्टिंग है, ठीक है, ओवरहेड है, मटेरियल है, ठीक है, मटेरियल कॉस्टिंग, देन आप जो है standard costing, marginal costing and आपका बजट, ठीक है। ये चैप्टर ज़रूर अच्छे से कर लीजिए, दो बार तीन बार प्रैक्टिस करिए। आईसीए मॉड्यूल का एक एक इलस्ट्रेशन, एक एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो है कंप्लीट होना चाहिए। देखिए ये फर्स्ट रिक्वायरमेंट है कि आईसीए मॉड्यूल आपका हर एक सब्जेक्ट में अच्छे से क्लियर होने चाहिए, चाहे वो अकाउंट हो, टैक्स हो, लो हो, कॉस्ट हो या फिर और भी कोई सब्जेक्ट हो, ठीक है। अब बात करते हैं एफएम। एफएम में देखिए यहाँ पे भी आईसीए मॉड्यूल के हर एक क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर है, तो आपका जो है यहाँ पे बेस बन जाता है। लेकिन जब मैं कहता हूँ कि सर आईसीए मॉड्यूल अच्छे से क्लियर है, इसका मतलब ये होता है कि एक एक क्वेश्चन आपको कॉन्सेप्चुअली पता है, ऐसा नहीं कि सॉल्यूशन देखा और आता है बस ख़त्म, तो फिर आप नहीं कर पाएंगे। मैं कई सारे जनरल स्टूडेंट को देखता हूँ कि जो स्टूडेंट यहाँ पे कहते हैं कि सर आईसीए मॉड्यूल में से बहुत कुछ आता नहीं है, लेकिन आता किस तरीके से नहीं है, आप यहाँ पे ये सोच के चलते हैं कि आईसीए मॉड्यूल में जो क्वेश्चन है कॉपी पेस्ट एग्जाम में आ जाएगा। ऐसा क्या है, ऐसा होगा क्या? ये सीए का एग्ज़ाम है क्या? ठीक है, सीए का एग्ज़ाम है ना, तो बीकॉम का एग्ज़ाम थोड़ी ना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा अगर आप सोच रहे हैं कि आईसीए मॉड्यूल में जो क्वेश्चन है कॉपी पेस्ट एग्जाम में आ जाएगा, तो ये थोड़ी ना होगा, ठीक है। थोड़ा बहुत तो चेंज होगा, दो तीन पॉइंट न्यू देखने को मिलेंगे, दो तीन पॉइंट निकाल दिए जाएंगे, ऐसा क्वेश्चन थोड़ा सा चेंजेस तो होता ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आईसीए मॉड्यूल के क्वेश्चन जब मैं कहता हूँ तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअली आपको क्लियर है, मतलब कि कौन सा आप जो है अमाउंट लिख रहे हैं तो आपको उसे पता होना चाहिए कि अमाउंट क्यों लिखा गया है, उसका कारण पता होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से होता है एफएम। इसके बाद यहाँ पे तीन सब्जेक्ट जो है एक तरीके से थियरिकल मैं कह सकता हूँ, एडवांस अकाउंट है, एफएम इको है, एडवांस ऑडिट है, ठीक है, ऑडिट यहाँ पे ऑडिट, एडवांस अकाउंट, देन आपका जो है यहाँ पे एक सब्जेक्ट जो सबको बहुत ज़्यादा दिक्कत देता है S M E I S, ठीक है। अच्छा, तो देखिए यहाँ पे total four subject, F M eco, F M eco में एफ एम का मैंने बता दिया, इको का अभी बताता हूँ। ऑडिट आपका S M E I S और एडवांस अकाउंट। एडवांस अकाउंट में भी सेम एफ एम की तरह ही एडवाइस, आई सी ए मॉड्यूल का हर एक सबसे पहले कंप्लीट होना चाहिए और हर एक सब्जेक्ट में latest R T P M T P complete होना ही होना चाहिए। देखिए latest R T P M T P बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और फिर उसके बाद लास्ट जो है उसके ऊपर के टू, आ, दो R T P M T P कर लीजिए, ठीक है, टू आप R T P M T P कर लीजिए। आई सी आई की वेबसाइट पे आपको ये R T P M T P मिल जाएंगे। इसके बाद ऑडिट की बात करूँ, E I S S M की बात करूँ और इको की, ये थियरिकल सब्जेक्ट है। थियरिकल सब्जेक्ट में बेसिकली यहाँ पे क्या होता है कि स्टूडेंट जनरली जो है पूरा सॉल्यूशन याद नहीं कर पाते एज it is, और ऑब्वियसली करना भी नहीं चाहिए, एज it is आपसे रिक्वायरमेंट भी नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, याद रहे कि ऑडिट की जब मैं बात करता हूँ तो ऑडिट में देखिए यहाँ पे पॉइंट वाइज आता है, ऑडिट में आंसर पॉइंट वाइज होते हैं, ठीक है। तो पॉइंट के हेडिंग आपको अच्छे से याद हो। ई I S S M की बात करूँ तो वहाँ पे भी पॉइंट वाइज होता है, तो पॉइंट के हेडिंग अच्छे से याद होनी चाहिए। और प्लस उसके अंदर जो थियरिकल चीज़ें लिखी होती है उसमें दो तीन पॉइंट ऐसे होते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, तो वो चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। मैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो कि आज या फिर कल आपको मिलेगा। वहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन बताऊँगा किस तरीके से आंसर प्रेजेंट होने चाहिए एग्जाम में, वो बताऊँगा। यहाँ पे सिंपली मैं आपको जनरल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। इसके बाद का नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा वो मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा कि थियरिकल सब्जेक्ट में आपको लिखना किस तरीके से होता है, ठीक है। वहाँ पे हम R T P M T P में भी थोड़े बहुत क्वेश्चन जो एनालिसिस करेंगे और मैंने आपको बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको मैंने एग्जाम्पल दिया। और ऑडिट ई I S M आप जो है जितने भी थियरिकल सब्जेक्ट है उसमें आपके हैंड रिटन नोट जो है वो बड़े ही इंपॉर्टेंट रहते हैं एग्जाम टाइम पे, क्योंकि जो आपने लिखा है वो जल्दी से रिकवर होता है। एज आप जो कंपेयर आप करते हैं कि अगर आपने आई जी मॉड्यूल से किया है या फिर कोई नोट्स वगैरह से किया है जो आपके प्रिंटेड नोट्स है, उससे ज़्यादा आपके खुद के लिखे हुए नोट्स ज़्यादा बेटर रहते हैं, क्योंकि वो आपको ज़्यादा याद दिलाते हैं, ठीक है। चाहे वो आपने शॉर्ट में लिखा है या फिर कुछ भी तरीके से आपने शॉर्ट फॉर्म बनाया है, मतलब कि चार्ट फॉर्म में बनाया है, कोई भी है, उसे आप ज़रूर रीड करिए, ठीक है। और अगर नहीं बनाया है तो फिर आप जो है एक आई सी मॉड्यूल ओपन करिए या फिर आपने जो भी नोट्स आपके प्रिंटेड है उसमें से रीड करिए। लेकिन रिकमेंड होता है कि अगर आपने नोट्स बनाए तो वही आप करिए, क्योंकि वो बेटर अंडरस्टैंडिंग आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने थोड़ी सी जनरल इन्फॉर्मेशन कह दी कि कौन-कौन सी चीज़ होनी चाहिए। अकाउंट एडवांस अकाउंट में ए एस कंप्लीट करिए, उसके बाद जो सबसे ज़्यादा आपको लगता है कि आप उसमें मार्क कवर पर कर पाएंगे वो कर लीजिए। Then tax की बात करें, जीएसटी सबसे पहले करिए, उसके बाद डीटी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लो में अदर लो कर लीजिए। कॉस्ट में जो है मैंने चैप्टर का है वो करिए। एफ एम इको में जो है, एफ एम में तो आई सी एम मॉड्यूल के हर एक क्वेश्चन आपको ऑलरेडी यूट्यूब पे प्रोवाइडेड है, मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखे। आई सी आई मॉड्यूल के हर एक क्वेश्चन आपका कंप्लीट होना चाहिए। इको आपका ऑडिट ई I S S M, ठीक है, वहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिए कि वहाँ पे जिस चीज़ें हैं जो आपने हैंड रिटन नोट्स बनाए वो लिखना है, और आपको जो है सिंपली किस तरीके से एग्जाम में प्रेजेंट करना है उसके लिए नेक्स्ट वीडियो हम बना देंगे, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे कमेंट भी मिला था कि सर ई I S जो सब्जेक्ट है उसमें किस तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए। तो देखिए सारे सब्जेक्ट थियरिकल है, प्रेजेंट करने का तरीका एक ही होता है। मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, हम R T P M T P देख के चलेंगे और वहाँ पे आपका जो है डिस्कशन हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much.